Welcome to Wise Academy. प्यारे बच्चों, मैं देवेंद्र ठाकुर आपका Wise Academy में स्वागत करता हूं। बच्चों, download Wise NEET and JEE app, get registered and start your learning with Wise Academy. बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है आपकी केमिस्ट्री की second unit acid base and salt से सेकंड लेक्चर, जिसमें आज हम पढ़ेंगे Chemical Properties of एसिड। क्या पढ़ेंगे? Chemical properties of acid. तो बच्चों, Chemical Properties में हमने क्या क्या सीखना है आज, उसकी एक आउटलुक ले लेते हैं। तो बच्चों, हमने पढ़ना है action with metal and activities, action of acid with metal, ये हमारा फर्स्ट टॉपिक रहेगा, जिसमें हम जो एक्टिविटीज हैं जो आप related to action with metals जो आपकी एनसीईआरटी की बुक में होगी, उनको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। Then second topic, action with metal oxide और एक्टिविटी के साथ, action of acid with metal carbonate and action of acid with metal bicarbonate with activity. And last topic जो हम कवर करेंगे, strong acids and weak acids क्या होते हैं, स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड क्या होते हैं। ठीक है, ये आज के हमारे टॉपिक। तो बच्चों, हमने प्रीवियस लेक्चर में, फर्स्ट लेक्चर में क्या क्या सीखा? हमने सीखा कि जो एसिड्स होते हैं they are sour in taste, acid taste में खट्टे होते हैं। Acid gives H ion in their aqueous solution, acid produce H ion in their aqueous solution. Then हमने एक्टिविटीज भी करी थी कुछ, जिसमें हमने फिनोल्फथलीन का यूज करा था। तो फिनोल्फथलीन की जो ऑब्जर्वेशन आई थी, एसिड जो है वो फिनोल्फथलीन के साथ कोई कलर नहीं देता, मींस it remain colourless. ठीक है, फिर मिथाइल ऑरेंज के साथ एसिड को हमने टेस्ट करा था, तो उसमें हमने देखा था कि जो मिथाइल ऑरेंज जो है वो एसिड को रेड कलर में कन्वर्ट कर देता है। ठीक है, फिर हमने लिटमस सॉल्यूशन के साथ करा, तो litmus solution, blue litmus solution को एसिड रेड में कन्वर्ट कर देता है। तो बच्चों, आज हम जो करेंगे इस टॉपिक में केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ एसिड्स। ठीक है, तो केमिकल प्रॉपर्टी में फर्स्ट प्रॉपर्टी हम डिस्कस करते हैं action of acids with metals. तो बच्चों, मेटल के साथ एसिड कैसे रिएक्ट करेगा उसकी हम कर रहे हैं उस टॉपिक को हम। तो इसमें जो मेटल्स होती हैं, एक्टिव मेटल्स जो होंगी, वो डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्ट करके उस मेटल का साल्ट बनाएगी और साथ में हाइड्रोजन गैस इवोल्व करेगी। समझा रही है बात? तो मेटल क्या करती हैं, एसिड के साथ, जैसे HCl acid है हमारे पास और H2SO4 acid है, इसके साथ रिएक्ट करके क्या प्रोड्यूस करेगी, मेटल साल्ट। ठीक है, मेटल का साल्ट बनाएगी और हाइड्रोजन गैस इवोल्व करेगी। जैसे metal plus dilute acids, this gives you metal salt and hydrogen gas. For example, you have zinc, zinc plus HCl। HCl कैसे लिया हमने, सपोज ये डाइल्यूट है हमारे पास, तो क्या करेगा बच्चों, फिजिकल स्टेट लिख देते हैं, ये सॉलिड था और इसने कैसे रिएक्ट करना है, ये बनाएगा बच्चों के पास ZnCl2 plus hydrogen gas. तो इसने हाइड्रोजन गैस दी है और जिंक क्लोराइड दिया। क्लियर है? तो रिएक्शन कैसे प्रोसीड करी, मेटल, मैं बार बार बोल रहा हूँ मेटल इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं, तो ये क्या करेगा बच्चों, दो इलेक्ट्रॉन छोड़ देगा। जिंक ने क्या करा, दो इलेक्ट्रॉन छोड़ दिए और Zn2 positive बन गया। अब ये जो HCl है ये एसिड है एक्वस में, ठीक है, एक्वस में ये क्या करेगा, ये एसिड H positive देगा और साथ में क्लोराइड देगा। ठीक है, तो बच्चों मैंने बोला था ऐसे अपोजिट इनको जोड़ना है, तो उसके बाद देखना है हमने सेकंड स्टेप क्या सोचना है, चार्ज कैसे जुड़ रहा है, चार्ज इक्वल करना है। यहाँ पे जिंक के साथ 2 पॉजिटिव और यहाँ एक नेगेटिव है, तो इस इक्वेशन को हमें 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, चार्ज इक्वल हो जाएंगे। अब क्या बना बच्चों इसका, zinc plus 2HCl, this gives you Zn chloride कितने जुड़ेंगे इसके साथ, 2, ZnCl2, ये साल्ट बन गया और यहाँ पे हाइड्रोजन बन जाएगी। पता ना हाइड्रोजन कैसे बनी बच्चों, ये जो हाइड्रोजन बनती है बिल्कुल सिंपल है। जैसे ये H था प्रोटॉन, प्रोटॉन उसने एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन है ना वहां पे, एक इलेक्ट्रॉन लिया तो H बन गया। H elemental form में हाइड्रोजन एग्जिस्ट नहीं करेगा, तो आपने यहाँ एक H और है, दो प्रोटॉन है, यहाँ दो प्रोटॉन है, दिख रहा है ना, दो प्रोटॉन दिख रहे हैं, ये पूरी को दो से गुणा करा तो यहाँ पे ये भी क्या बन जाएगा H, और ये H H जुड़ के बच्चों क्या बना देगा आपके पास, आपस में जुड़ के कोवलेंटली बॉन्ड बनेगा और H2 बन जाएगी गैस। तो इस तरह से ये इक्वेशन काम करेगी। तो बच्चों जिंक का अगर हम कॉपर सल्फेट H2SO4 के साथ करें, ये एसिड है H2SO4, तो ये कैसे बन जाएगा बच्चों, ZnSO4 plus hydrogen. तो इसने भी क्या करा बच्चों, इसने भी क्या करा है, मेटल साल्ट दिया है। समझा रही है बात?
अब ये जो स्ट्रॉन्ग एसिड हैं जिनकी मैं बात कर रहा हूँ वो कर रहे हैं इवोल्व, ठीक है। अब जैसे मैं बात करूं, हमारे पास और भी रिएक्शंस हैं, आप मैग्नीशियम के साथ भी कर सकते हो। किसके साथ कर सकते हो? मैग्नीशियम के साथ, आयरन के साथ, समझा रही बात? जैसे मैग्नीशियम के साथ कर लो, Mg plus sulphuric acid क्या देगा आपको ये MgSO4 plus hydrogen gas, समझा की बात? सेम चलेगा, Mg क्या करता है बच्चों, ये Mg2 positive बना देता है और ये साथ में दो इलेक्ट्रॉन छोड़ देता है, समझा की बात? और H2SO4 dibasic है, मतलब दो प्रोटॉन छोड़ेगा तो क्या बन जाएगा, 2 प्रोटॉन है प्लस SO4 2 negative. अब इनको हमने ऐसे जोड़ना है, तो चार्ज इसका और इसका बराबर है, तो क्या बन जाएगा बच्चों, MgSO4 और यहाँ दो प्रोटॉन दो इलेक्ट्रॉन, तो यह हाइड्रोजन बन जाएगा, समझा की बात? तो ये इक्वेशन इस तरह से आएगी हमारे पास, तो यहाँ भी हाइड्रोजन गैस इवोल्व होनी है, समझा रही है बात? सो अब तो हमारे पास क्वेश्चन राइज होता है, क्या सारे के सारे एसिड हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस करते हैं एक्टिव मेटल के साथ? मैं एक और एक्टिव मेटल, इस टॉपिक को हम एक एग्जांपल करने के बाद करेंगे क्योंकि वो इक्वेशन थोड़ा टफ है तो मैं करने में दिक्कत आएगी। सोडियम है, सोडियम भी एक्टिव मेटल है। अगर इसके साथ हमने क्या करा है बच्चों, सल्फ्यूरिक एसिड डाला है H2SO4 या HCl डाल दिया सपोज, इसके साथ भी वैसे होगी, HCl के साथ भी वैसे होगी, Na plus HCl, ये डाइल्यूट है बच्चों। अब इसमें क्या हो जाएगा, Na active metal है, ये भी Na positive plus एक इलेक्ट्रॉन देगी। अब HCl क्या करेगा, HCl H positive plus Cl negative, aqueous में एसिड होगा। तो बच्चों इसमें क्या देखना है, देखो हमारे पास तो ये है ही है, ठीक है, तो यहाँ पे हाइड्रोजन एक है, तो यहाँ पे हमें दिक्कत आएगी, तो इसको कैसे करना होगा, क्योंकि देखो ये तो सीधा बन रहा है NaCl, समझा रही है बात, NaCl, पर यहाँ पे ये जो H है एक इलेक्ट्रॉन ले रहा है, H बन रहा है, पर H अकेला एग्जिस्ट नहीं करेगा, तो इसको हमने क्या करना पड़ेगा, इसको 2 से गुणा करनी पड़ेगी, इसको भी 2 से ही करनी पड़ेगी, समझा रही है बात। तो यहाँ H2, यहाँ 2 NaCl और यहाँ 2Na plus 2HCl, इस तरह से इक्वेशन बनेगी बच्चों। तो एक चीज का ध्यान रखना, सोडियम के साथ होगी तो इस तरह से बनना क्या है, ये इसका साल्ट बन गया, ये टेबल साल्ट है और हाइड्रोजन गैस ही बोलोगे, समझा रही है बात। अब जो क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूँ, क्या सारे के सारे मेटल जो है, एक्टिव मेटल जो है वो एसिड के साथ रिएक्ट करके हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस करते हैं, ऐसा नहीं है सारे के सारे नहीं प्रोड्यूस करेंगे। जैसे सपोज ये डाइल्यूट जो HCl और H3SO4 ये तो हाइड्रोजन गैस दे रहे हैं, ठीक है, पर HNO3 hydrogen gas evolve नहीं करवाएगा when it react with metals. जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपके पास HNO3 अगर आपको कंसंट्रेटेड दे रखा है तो ये क्या देगा बच्चों, NO2 gas देगा। क्या इवोल्व करेगा? उस साल्ट तो बनेगा, साल्ट तो बनेगा, मेटल साल्ट तो बनेगा, पर साथ में क्या देगा, NO2 gas evolve करेगा, हाइड्रोजन नहीं। समझा रही बात? अगर ये डाइल्यूट है बच्चों HNO3, अगर ये डाइल्यूट यूज करा है हमने तो NO gas produce करेगा। समझा रही बात? NO gas produce करेगा। जैसे आपने ये ध्यान रखना, ये आपने HNO3 के साथ रिएक्ट करवा के वहां पे हाइड्रोजन गैस नहीं शो करनी है। अगर कंसंट्रेटेड है तो वहां HNO2 H2O लिख देना साथ में, और वो मेटल का साल्ट बनेगा HNO, जो भी है ये NO3 लग जाएगा उसके साथ, ठीक है, और डाइल्यूट होगा तो NO लग जाएगा। समझा रही बात? आपने ये लिखना है, जैसे सिंपल करके लिखना है, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे एक मेटल ले रहा हूँ, कंसंट्रेटेड का यूज कर रहा हूँ मैं, HNO3 concentrated है बच्चों, तो ये पहले देखो ये ऐसे टूटता है, आपने वो याद रखना, अगर ये किसी के समझ में आ रहा है तो सही है, नहीं आ रहा तो उसको छोड़ दो। तो ये किसमें टूटेगा बच्चों, NO2, ये पहली इक्वेशन याद कर लेना, plus H2O plus nascent oxygen. अगर ये कॉपर के साथ रिएक्ट कर रहा है, जैसे Cu plus HNO3, ये दे रखी इक्वेशन आपके पास, और ये HNO3 concentrated है, तो आप कैसे कर रहे हो, पहले ये इस तरह से टूट रहा है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। अब ये जो कॉपर है ये क्या करेगा, सेकंड स्टेप पे इस ऑक्सीजन के साथ जुड़ के क्या बना देगा बच्चों, CuO बना देगा, ठीक है। अब ये जो Cu क्या करेगा, CuO ये HNO3 के साथ यहाँ पे कंबाइन कर रहा है और क्या बना देगा, CuNO3 twice बना देगा प्लस H2O। समझा लिया? यहाँ पे क्या हो जाएगा बच्चों, 2HNO3, क्योंकि यहाँ पे NO3 2 है तो इसको बैलेंस कर दो, 2HNO3 और H2O, 3 2 6, ठीक है, लग गया बच्चों होता है इसका। अब आपने क्या करना है, इसको जोड़ना है। क्या करना है बच्चों, जोड़ना है। अब देखो, अब हमारे पास रिजल्ट क्या आएगा वो हमने सीखना है। तो बच्चों इसमें क्या होगा, अगर कंसंट्रेटेड है तो मैंने क्या बोला है कि हमने इनको काटना होता है, इस साइड का रिएक्टेंट साइड का प्रोडक्ट साइड से कट जाएगा, CuO CuO cut जाएगा और हमारे पास नेट रिएक्शन आ जाएगी। तो अब इसको हम जोड़ेंगे बच्चों, ये 2HNO3 है, 2HNO3 कितना हो गया, ये हो गया 4HNO3, clear है। प्लस रिएक्टेंट साइड वाली लिख रहे हैं हम कॉपर, और कुछ तो नहीं रहा लिखने का, ये हमने जोड़ दिया। ये सॉलिड है बच्चों, ठीक है, ये कंसंट्रेटेड था। This gives you क्या दिया, CuNO3 twice, ये लिख दिया हमने। अब इसको लिख दो plus 2NO2 plus H2O H2O plus 2H2O। तो बच्चों अगर आपके पास कंसंट्रेटेड HNO3 है तो वो क्या देगा आपके पास, NO2 gas देगा, ना कि हाइड्रोजन गैस इवोल्व करेगा। मेटल साल्ट तो बन रहा है, ये this one is the metal salt, वो साल्ट तो बन रहा है, पर यहाँ पे HNO3 जो है वो हाइड्रोजन गैस इवोल्व नहीं करो। ठीक है बच्चों, वैसे ही सेम तुमने अब प्रैक्टिस करनी है इसका, चाहे आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं समझने के लिए कैसे करा है। अब तुमने प्रैक्टिस करनी है कि अगर HNO3 है, कॉपर के साथ ही रिएक्ट करवा देना या किसी और के साथ करवा देना। बच्चों अगर ये डाइल्यूट है तो उसकी जो पेरेंट इक्वेशन है उसको याद करके, ये क्या बोला था मैंने, क्या देगा बच्चों, ये NO दे देगा plus H2O plus nascent oxygen के 3 3O। अब देखो बैलेंस है 2 ऑक्सीजन 3 एंड 6, 3 2 6, ठीक है बच्चों, ये देगा। अब इसको तुमने Cu plus HNO3, ये डाइल्यूट है, इसके साथ इसको रिएक्ट करवाना है और आपने उसी वे से रिएक्ट करना है, रिएक्ट करवाना है और इसका रिजल्ट दो। समझा बात। तो ये बच्चों जो नाइट्रिक एसिड है ये क्या हाइड्रोजन इवोल्व नहीं करेगा पर मेटल साल्ट तो बनाएगा। अगर कंसंट्रेटेड है तो NO2 evolve करेगा, अगर डाइल्यूट है तो NO gas evolve करेगा। समझा नहीं बात। तो बढ़ते हैं हम अगले टॉपिक की तरफ। ये क्लियर हो गया होगा तुम्हें कि मेटल क्या करते हैं। बच्चों एक्टिविटी दे रखी है कि क्या एक्चुअल में, ये हमने फर्स्ट चैप्टर में भी करी थी, इसमें जिंक लिया है और साथ में क्या लिया है, सल्फ्यूरिक एसिड। तो हमने जैसे रिएक्शन करी थी तो क्या कर देगा बच्चों, ये ZnSO4, ये मेटल साल्ट है प्लस हाइड्रोजन गैस इवोल्व कर रहा है। तो ये डेमोन्स्ट्रेशन हमने फर्स्ट यूनिट में भी करी थी। हमने क्या करा था, सल्फ्यूरिक एसिड लिया है, जिंक यहाँ पे मैंने एक थिसल फनल लगा दो, जिससे तुम पहले तो ये आपने क्या करा, जिंक ग्रेन्यूल इसमें डालो। इस टेस्ट ट्यूब में क्या करा है बच्चों, जिंक ग्रेन्यूल डालेंगे आप, ठीक है। Then zinc granule के बाद क्या करना है आपने, इस थिसल फनल से आपने ये सल्फ्यूरिक एसिड इसमें पोर करना है, ठीक है। और थिसल फनल आपने थोड़ा नीचे तक लंबी होनी चाहिए उसकी बेस जो है, ताकि यहाँ पे ये गैस जो है इस थिसल फनल के थ्रू ना आए। तो आपने तब तक डालना है जब तक उसकी जो फनल है वो पूरी तरह से डिप ना हो जाए सल्फ्यूरिक एसिड में। तो डाइल्यूट डालते जाना है बच्चों। तो रिएक्शन मैंने बताई थी ये काफ़ी विग्रस होती है, एकदम हो जाती है, ठीक है। और ये रिएक्शन हाईली एक्सोथर्मिक होती है, हीट जनरेट होती है इसमें, ठीक है। और यहाँ से बबल्स निकलते हैं गैस के, वो हमने देखने हैं। वो कैसे, यहाँ पे सोप सोल्यूशन लिया हुआ था, सोप सोल्यूशन में ये हाइड्रोजन गैस के जो बबल बनते हैं, जो सोप बबल है उनमें हाइड्रोजन गैस है, वो उसको कैसे पता चलेगा, हम कैंडल लेके आएंगे, अगर वहां पे वो जो गैस बबल है, जो बबल में जो गैस है, अगर वो पॉपअप साउंड के साथ बर्न करे तो उसमें हाइड्रोजन गैस होगी। तो यहाँ पे जो डेमोन्स्ट्रेशन है, ये जो गैस निकल रही है ये पॉपअप साउंड के साथ बर्न करती है। It means कि जो इस रिएक्शन में मेटल और जो सल्फ्यूरिक एसिड के बीच में जो रिएक्शन हुई है वहां से हाइड्रोजन गैस इवोल्व होती है। समझा रही आप, मेटल साल्ट तो बनेगा ही, हाइड्रोजन गैस इवोल्व हुई है, तो हम इस तरह से इसकी क्या कर सकते हैं, एक्टिविटी कर सकते हैं। इस तरह से डेमोन्स्ट्रेशन, इस तरह से आपको सेटअप करना पड़ेगा। क्लियर है? Then बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट प्रॉपर्टी की तरफ, केमिकल प्रॉपर्टी की तरफ, जिसका नाम है action of acid with metal oxide. Metal oxide के साथ जब एसिड रिएक्ट करते हैं तो क्या बनता है बच्चों? मेटल ऑक्साइड का मतलब क्या है? जैसे Na2O, ये मेटल है सोडियम और इसका ऑक्साइड ऑक्सीजन लगा हुआ है। MgO metal oxide है, CaO metal oxide है। अब ये मेटल ऑक्साइड जो होते हैं बच्चों, मेटल ऑक्साइड का मैं नेचर बताऊं तुम्हें क्या ध्यान रखना है कि जो मेटल ऑक्साइड होते हैं, मेटल ऑक्साइड्स, इनका नेचर कैसे होता है, मेटल ऑक्साइड का नेचर क्या होता है, ये आपके दिमाग में होना चाहिए कि जितने भी मेटल ऑक्साइड होते हैं वो they are basic in nature. Metal oxides are basic in nature, basic in nature. Clear है? मेटल ऑक्साइड बेसिक होते हैं नेचर के। तो बेस और एसिड की जो रिएक्शन हमने पढ़ी फर्स्ट चैप्टर में, उनको क्या बोलते हैं, neutralization रिएक्शन। तो साल्ट और वाटर बनेगा, समझा रही बात? Metal oxide when they react with acid they give you salt and water. क्या देंगे बच्चों? साल्ट और वाटर देंगे। क्लियर है? तो यहाँ उनकी रिएक्शन हम कर रहे हैं, जैसे सपोज आपके पास मेटल ऑक्साइड Na2O sodium का ऑक्साइड है, प्लस हमने इसमें HCl डाल दिया या सल्फ्यूरिक एसिड डाल दिया, कुछ भी डाल दिया। तो बच्चों ये क्या बनेगा, इसका साल्ट बन जाएगा NaCl, क्योंकि एसिड और बेस है। ये मेटल ऑक्साइड का मैंने क्या बोला उसका याद रखना, metal oxide are basic in nature, वो बेस होते हैं। कैसे पता चलेगा, पानी में इसको डिजोल्व करके देखो, वहां पे बेस में कन्वर्ट हो जाते हैं। समझा की बात, वाटर में डिजोल्व करोगे मेटल ऑक्साइड को तो बेस बन जाता है, समझा रही बात, इसलिए वो बेसिक इन नेचर होता है। अब देखो बच्चों, साल्ट दिया है और साथ में क्या देगा ये, अब कैसे दे रहा है उसकी एक आउटलुक देखो, समझो इसको बच्चों। हमारे पास मेटल ऑक्साइड है Na2O, अब इसने कैसे टूटना है, 2Na positive, balance भी हो जाएगा, यहाँ भी कर सकते हैं और ऐसे भी कर सकते हैं, प्लस O2 negative, ये नॉन मेटल ऑक्सीजन है, ठीक है। तो नॉन मेटल इलेक्ट्रोनेगेटिव होती है नेचर में और मेटल इलेक्ट्रोपॉजिटिव होती है। तो बच्चों यहाँ पे अब जो हमारे पास एसिड डाला था हमने इसमें, ये क्या करेगा बच्चों, ये भी डिसोसिएट होता है एसिड H positive में और Cl negative. Physical state आप लिख लेना भाई, एग्जाम में फिजिकल स्टेट लिखोगे तो नंबर नहीं कटेंगे, समझा रही बात। यहाँ आपने समझना है पर साथ में फिजिकल स्टेट जरूर लिखनी है। तो यहाँ पे कैसे जुड़ रहा है बच्चों अब ये इस तरह से, मैंने क्या बोला है, आपने चार्जेस बराबर करना बच्चों। यहाँ पे 2 नेगेटिव है, यहाँ एक ही पॉजिटिव है, किसी को ही देख लो, किसी को भी कर सकते हो। यहाँ 2 Na positive है, ठीक है, यहाँ पे कितना है Cl एक नेगेटिव है, तो इसको क्या करना पड़ेगा हमें 2 से गुना करनी पड़ेगी, कितने 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो क्या बन जाएगा बच्चों, Na2O plus 2HCl, this gives you Na के साथ कितना जुड़ेगा, Na में एक पॉजिटिव है, Cl में एक नेगेटिव है, तो एक एक यूनिट दोनों को जुड़ेगी। पर ये यहाँ पे जो स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है वो 2, मतलब 2 Na है, 2 क्लोराइड है, तो 2 मॉलिक्यूल बन जाएंगे। और ये क्या बन रहा है बच्चों, ये H जुड़ जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन इसका है, इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज है, इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन से ही ले रहा है ये, और O एक जुड़ जाएगा, तो क्या बन गया NaCl H2O। समझा रही है बात। तो यहाँ पे इस तरह से रिएक्शन कंप्लीट होगी। तो यहाँ पे क्या बना है बच्चों, यहाँ पे लिखना हमने 2NaCl और यहाँ पे 2HCl, तो हमारे पास बैलेंस है। सिमिलरली अगर आपके पास कोई भी रिएक्शन दिया है Na2 metal oxide plus sulphuric acid H2SO4, इसके साथ करेंगे तो क्या बनेगा बच्चों, अब क्या करना है, वही Na2O, ये क्या कर रहा है 2Na positive plus O2 negative, ऐसे टूटेगा ये। और यहाँ पे जो सल्फ्यूरिक एसिड है बच्चों डाइबेसिक है, 2 प्रोटॉन देता है, तो एसिड क्या कर रहा है, ये 2 प्रोटॉन देगा और SO4 2 negative बना देगा। अब हमने इनको जोड़ना है, समझा रही बात? कैसे जुड़ेगा? Na के ऊपर कितना है, दो Na है ये, तो इसका दो पॉजिटिव तो है, दो नेगेटिव है। Na के ऊपर एक पॉजिटिव है तो N इसके ऊपर दो नेगेटिव, तो Na कितने जुड़ेंगे इसके साथ, दो जुड़ जाएंगे, और SO4 neutral बन गया, प्लस H2O। ठीक है बच्चों, तो ये इस तरह से कंबाइन कर रहा है, Na2O plus H2SO4, this gives you Na2SO4 plus 2H2O। ये इस तरह से आपको तोड़ने आगे तो आप कोई भी रिएक्शन कर सकते, समझेगा, और वो बैलेंस बन जाएगा। तो इसको सीखना है तो मैं फर्स्ट लेसन से तुम्हें इस तरह से करवा, ठीक है, रट्टाफिकेशन नहीं चलाना कि वो चीज़ आपने रिएक्शन कब तक याद रखो, आपको बस उसका मेथड पता होना चाहिए कि हम उसको कैसे सोल्व करेंगे। तो बच्चों क्या बन गया, ये जो मेटल ऑक्साइड है, they react with acid, this produce metal salt plus H2O water, ये देता। तो एक्शन ऑफ मेटल ऑक्साइड आप किसी भी मेटल के साथ प्रैक्टिस कर लो, प्रैक्टिस तुम्हें करनी है। कहीं दिक्कत आ रही है तो आप हमें पूछ सकते हैं डायरेक्ट फोन करके या ऐप पे अपने डाउट अपलोड करके, ठीक है। आपको 100% सॉल्यूशन मिलेगा इन नो टाइम, बहुत जल्दी, बिना समय वेस्ट किए आपका सॉल्यूशन आपके सामने होगा। तो बच्चों नेक्स्ट जो हम करें एक्टिविटी, इसी के ऊपर में जो मेटल ऑक्साइड होते हैं, मेटल ऑक्साइड की एक्टिविटी जब वो एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो क्या होता है बच्चों, बहुत इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है, इसी के ऊपर एक्टिविटी। बच्चों इसमें क्या करना है आपने, देखो आपने यहाँ पे देखा होगा, चलो पहले यहाँ समझ लो, हमने CuO लिया, कॉपर ऑक्साइड, क्या लिया है, कॉपर ऑक्साइड। ये हमने कराया ना एक्टिविटी में, जो ऑक्सीडेशन था, जो black oxidation of we can say metals, जो corrosion लगता है ना इसमें, चलो हमने इसको कर रखा है वैसे एक्टिविटी, इसकी एक्टिविटी कर रखी है हमने फर्स्ट यूनिट में, कब, oxidation reaction, oxidation reduction reaction में कॉपर जो है उसकी जब हम ऑक्सीडेशन करते हैं तो वो ब्लैक कलर में कन्वर्ट हो जाता है। तो बच्चों यहाँ देखो, ये जो कॉपर ऑक्साइड है इसको क्या करा हमने, HCl के साथ रिएक्ट करेंगे, HCl के साथ रिएक्ट करा तो क्या बन जाएगा, इसका कलर एकदम कैसा हो जाएगा, ग्रीन कलर। कैसा हो जाएगा बच्चों, ग्रीन कलर। तो मेटल साल्ट बना है, हमने क्या करा, कॉपर, ये जो ब्लैक फॉर्म में है कॉपर ऑक्साइड, इसको क्या करा, टेस्ट ट्यूब में लिया है और ऊपर से क्या डाला बच्चों, इसमें डाइल्यूट HCl डालना है। जैसे ही हम डाइल्यूट HCl डालेंगे तो आपके पास क्या बन जाएगा, CuCl2 ये, और इसका कलर ब्लैक से कैसा हो जाएगा, ये इस तरह का कलर हो जाएगा, मैट ग्रीन है या ग्रीन ग्रीनिश कलर आ जाएगा, ठीक है, ग्रीन कलर आ जाएगा।
तो ये रिएक्शन बताइए कैसे होगी, या यहाँ समझा दूं। CuO क्या करेगा बच्चों, ये Cu2 positive बना देगा और O2 negative, इस तरह से डिसोसिएट हो जाएगा। और साथ में हमने इसमें एसिड डाला HCl, तो ये क्या बनेगा, H positive plus Cl negative. तो बच्चों इसमें हमें इसको 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ रहा है क्योंकि यहाँ पे 2 पॉजिटिव है, यहाँ 1 नेगेटिव है, तो हमें बराबर करने के लिए ये करना है। यहाँ 2 पॉजिटिव है, यहाँ 1 नेगेटिव, 2 नेगेटिव है, यहाँ 1 पॉजिटिव, तब भी हमें इसको 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ता है। तो यहाँ पे सिंपल क्या हो जाएगा, CuO plus 2HCl, this gives you salt of copper CuCl2 plus H2O water। तो ये neutralization रिएक्शन ही है, मेटल ऑक्साइड के साथ जब एसिड रिएक्ट करता है तो वो क्या बनाता है, साल्ट और वाटर बना देता है, क्योंकि जो we can say metal oxide होते हैं they are basic in nature. Clear है? तो बच्चों बढ़ते हैं आगे, एक्टिविटी इससे रिलेटेड थी। तो बच्चों नेक्स्ट जो होता है action of acid with metal carbonate. Metal carbonate के साथ एसिड कैसे रिएक्ट करेंगे? तो मेटल कार्बोनेट होते हैं जैसे Na2CO3, हमने मेटल कार्बोनेट लिया है Na2CO3, ये मेटल कार्बोनेट है और इसमें एसिड ले लिया बच्चों, कोई भी ले सकते हो तुम HCl। अब ये क्या बनाएगा, ये क्या दे रहा है तुम्हें, ये साल्ट दे रहा है, वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड की इवोल्यूशन। साल्ट दे रहा है, वाटर दे रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस। अब ये रिएक्शन कैसे प्रोसीड होती है पहले तो वो देखो। Na2CO3 ये मेटल कार्बोनेट है बच्चों, क्या है metal carbonate, sodium carbonate. Sodium carbonate कैसे डिसोसिएट होगा, ये Na positive plus Na2CO3 है बच्चों, 2Na and CO3 2 negative, ऐसे डिसोसिएट हो जाएगा। अब हमने इसमें HCl ले रखा है बच्चों, HCl कैसे डिसोसिएट होगा, H positive में और Cl negative में। क्लियर है, H positive Cl negative में। अब आपने इसको ऐसे जोड़ा, अब यहाँ पे देखो बच्चों क्या होगा, यहाँ पे 2 नेगेटिव, यहाँ पे 1 पॉजिटिव, तो इसको क्या करा मैंने 2 से मल्टीप्लाई कर, चार्ज बराबर हो गया, दोनों इक्वेशन में चार्ज बराबर है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे Na2CO3 reactant है प्लस ये पूरे को गुणा है तो यहाँ 2HCl हो जाएगा बच्चों। This gives you क्या देगा आपके पास, NaCl, एक एक पॉजिटिव है ना तो ऐसे जुड़ जाएगा, तो NaCl यहाँ पे 2 प्लस H2CO। ये जो H2CO3 है बच्चों ये क्या होता है, अनस्टेबल होता है। क्या होता है ये, अनस्टेबल। ये किसमें, कार्बनिक एसिड है, अनस्टेबल हो जाता है। और ये किसमें अनस्टेबल होता है, ये वाटर और CO2 में टूट जाएगा। समझा गया? तो हमारे पास क्या इक्वेशन बनी है, Na2CO3 plus 2HCl, this gives you 2NaCl plus H2O plus CO2। तो ये इस तरह से हमारे पास जब मेटल कार्बोनेट एसिड के साथ रिएक्ट करेंगे, डाइल्यूट है तो क्या दिया इसने, साल्ट दिया और वाटर और CO2 gas produce. Clear है, बिल्कुल आसान। सेम अगर आपके पास सल्फ्यूरिक एसिड के साथ दी होगी तो उसको भी तुम कर सकते हो बच्चों। ये हमारे पास अगेन Na2CO3 ले लिया मैंने, मेटल कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट है प्लस सल्फ्यूरिक एसिड। इसकी जगह कोई और भी ले सकते हो तुम, सोडियम, पोटासियम, मैग्नीशियम कुछ भी लिख लो, MgCO3 हो जाएगा, CaCO3 हो जाएगा, समझा रही बात, वो कुछ भी ले सकते हो तुम। H2SO4, तो ये कैसे रिएक्ट करेगा इसको हम देखेंगे क्या बनेगा। तो इसमें हमने क्या करा है, Na2CO3, ये किसमें टूट रहा है बच्चों, वही 2Na positive plus CO3 2 negative, neutral होता है, चार्ज बराबर है। तो यहाँ पे H2SO4 first unit से करवाता रहा हूँ मैं इनको, ये एसिड है डाइबेसिक, तो दो प्रोटॉन देगा और SO4 2 negative बन जाएगा। अब इनको हमने देखना है, ऐसे जोड़ना होता है। तो बच्चों इनको हमें क्या करने की जरूरत नहीं है, चार्ज बराबर है दोनों साइड। यहाँ पे दो नेगेटिव है, यहाँ पे भी दो प्रोटॉन है पॉजिटिव, तो ये जीरो हो जाएगा। यहाँ पे दो Na है, सोडियम आयन है, और यहाँ पे इसके ऊपर भी SO4 के ऊपर भी दो नेगेटिव है, तो न्यूट्रल। तो क्या बन जाएगा बच्चों, Na, ये दो जुड़ेंगे, SO4, Na2SO4, sodium sulphate plus again H2CO3। और ये H2CO3 क्या मैंने बताया बच्चों, अनस्टेबल होता है, ये किसमें टूट जाएगा, H2O और CO2 में। तो अगर इसको भी हम करें तो क्या बनेगा इसका बच्चों, Na2CO3 when it combined with dilute H2SO4, this gives you Na2SO4 plus H2O plus CO2 gas। Clear है? आपने इसकी और मेटल के साथ प्रैक्टिस करनी है। जैसे मैं बता देता हूँ, आपने मेटल ले लेनी है MgCO3, CaCO3, कोई और भी ले सकते हो, ठीक है। We can say K2CO3, ठीक है। इस तरह से आप इनको ले सकते हो और इनके साथ HCl और H2SO4 के साथ इनकी रिएक्शन करके देखनी है और आपके पास सिमिलर ही प्रोडक्ट जनरेट होगा। तो हमें कैसे पता लगेगा बच्चों कि इसने CO2 gas produce करी है?
तो उसकी एक्टिविटी भी हम करेंगे। पर हम देखो यहाँ पे ये हमने करके आए हैं, इसकी पहले यूनिट में भी हमने देखी थी। हमने क्या करा, एक टेस्ट ट्यूब ली, उसमें मार्बल चिप्स डाल दिए हैं, ठीक है। और उसी में क्या करा, मार्बल चिप्स है यहाँ पे क्या है बच्चों, मार्बल का फार्मूला क्या होता है, CaCO3। ये भी क्या है, ये मेटल है, ये कार्बोनेट है। इसमें क्या डाला, एसिड कोई भी डाल दो बच्चों, HCl डाल दो चाहे H2SO4 डाल दो, जो भी तुम्हें मैंने बोला कंफर्टेबल हो उसमें, समझा गई बात। यहाँ पे एसिड डाला है तो क्या बनेगा बच्चों, CaCl2 बन जाएगा plus H2O plus CO2 gas. समझा रही है बात, समझा गई। जैसे देखो ये जो हमने लिया है एसिड कोई भी हो सकता है, अगर हमने आपने CaCO3 इसमें एसिड डाल दिया बच्चों, H2SO4 balance कर देना अपने आप, ये क्या बनेगा, CaSO4 calcium sulphate बन जाएगा प्लस H2O plus CO, ये बनेगा, ठीक है। कोई भी आपने एसिड यहाँ पे कोई भी डाल सकते हो, तो CaCl2 एक में CH4, अगर आपने HCl लिया है तो CaCl2 बनेगा, सल्फ्यूरिक एसिड लिया तो CaSO4 calcium sulphate बनेगा। क्लियर है बच्चों। अब यहाँ से मेन चीज तो क्या है, गैस सेम प्रोड्यूस हो रही है, सेम प्रोड्यूस हो रही है। अब यहाँ पे मार्बल चिप्स में जब हमने एसिड डाला है और यहाँ से जो गैस इवोल्व हुई है, यहाँ पे लाइम वाटर लिया हमने दूसरी टेस्ट ट्यूब में, और ये जो डिलीवरी ट्यूब है ये ऐसे हमने इस अपरेटस को पहले सेटअप करना है। पर यहाँ पे कंडीशन क्या होती है, जो लाइम वाटर है बच्चों वो फ्रेशली प्रिपेयर्ड होना चाहिए। और मैं बार बार करवा रहा हूँ तुम्हें कि जो लाइम वाटर क्या होता है, लाइम वाटर में ट्रेस अमाउंट में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्रेजेंट रहता है। क्या रहता है प्रेजेंट बच्चों, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड CaOH twice. अगर यहाँ से CO2 गई तो क्या बना देगा बच्चों, ये बन जाएगा CaCO3 plus H2O, ये बनेगा CaCO3। और CaCO3 जो है वो क्या करता है बच्चों, CaCO3 जो है वो व्हाइट कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, क्योंकि ये किसका है, अगेन मैग्नीशियम कार्बोनेट ही बन जाता है। समझा रही है बात, जो व्हाइट मिल्कीनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो ये जो है अपरेटस इस तरह से सेटअप करना है, और हमने यहाँ से जो गैस निकली है अगर वो लाइम वाटर को मिल्की कन्वर्ट कर देगी तो CO2 होगी। CO2 जो है it turns lime water milky. तो जैसे तुम्हें क्वेश्चन पूछा जाए why lime water get turn milky while we pass the CO2 gas through it, तो इसका आंसर क्या लिखना है, lime water contain we can say calcium hydroxide in trace amount. It react with carbon dioxide and get converted into CaCO3, which give white appearance to lime water. Clear है? तो इसकी वजह से वो मिल्की हमें दिखेगा। तो बच्चों यहाँ से वो मिल्की हो गया, इसका मतलब CO2 gas निकली है, तो वो हमारे पास ये प्रूव हो गया कि जब मेटल कार्बोनेट जो हैं एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं तो वो अपना साल्ट बनाएगी मेटल और साथ में हाइड्रोजन गैस इवोल्व कर, सॉरी साथ में कार्बन डाइऑक्साइड गैस इवोल्व कर। क्लियर है? Then action of acid with metal bicarbonate. अब मेटल बाइकार्बोनेट के साथ कैसे करना है बच्चों? जो मेटल बाइकार्बोनेट होते हैं उसका NaHCO ये फार्मूला बच्चों, इसकी रिएक्शन हमने किसके साथ कर दी? सपोज एसिड के साथ, H2SO4 के साथ भी कर सकते हैं। तो ये रिएक्शन कैसे होगी, पहले तो ये देखें कि रिएक्शन कैसे होती है। ये कैसे टूटेगा बच्चों? NaHCO3 ये कैसे टूट रहा है? ये टूटेगा Na positive और HCO3 negative में। एक्वस लिख देना, फिजिकल स्टेट में बार बार बोल रहा हूँ। HCl aqueous है, ये क्या देगा बच्चों? प्रोटॉन और Cl negative. अब इसको ऐसे तोड़ दो, ठीक है बच्चों। अब यहाँ पे हमने क्या देखा, ये लिखा हमने reactant NaHCO3 sodium bicarbonate या sodium hydrogen carbonate plus HCl, charge बराबर है, हमें इसलिए मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, कहीं भी इक्वल करने की जरूरत नहीं है। तो ये NaCl बनेगा, मेटल साल्ट बन गया, प्लस H2CO3 बन गया। ये H positive है, इसके साथ जुड़ जाएगा तो H2 हो जाएगा हाइड्रोजन। तो ये अनस्टेबल होता है बच्चों, दोबारा ये किसमें जुड़ जाएगा? H2O और CO2। तो यहाँ भी क्या बना है कि when metal bicarbonate they react with acid they produce its salt, वो मेटल का साल्ट प्रोड्यूस कर देगा, साथ में H2O water और CO2 gas involve करेगा। और उसका टेस्ट हम सेम करेंगे जैसे पीछे डेमोन्स्ट्रेशन हमने पिछली एक्टिविटी में देखा मेटल कार्बोनेट की, तो वहाँ भी ये जो CO2 है it turns lime water milky. Clear है? तो बच्चों सेम इसको आप किसके साथ भी कर सकते हो, NaHCO3। अगर तुम्हें पूछा जाए H2SO4 के साथ इसकी रिएक्शन कंप्लीट करो तो कैसे करनी है बच्चों? NaHCO3 कैसे टूटा, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। N neutral होती है हर चीज, NaH ये HCO3 negative, क्योंकि ये चीज जो है ये कंसेप्ट मैं तुम्हें फर्स्ट यूनिट से समझा रखा है, वहाँ भी बैलेंसिंग के टाइम भी समझा रखा है। फर्स्ट यूनिट में हमने मैक्सिमम इसी तरह से उसको कवर किया, क्योंकि मैं बार बार बोल रहा हूँ रट्टाफिकेशन नहीं, बेसिक कंसेप्ट आपके क्लियर हो।
तो सल्फ्यूरिक एसिड है, सल्फ्यूरिक एसिड क्या करेगा बच्चों, ये दो प्रोटॉन देगा प्लस SO4 2 negative दे देगा। जोड़ दो, क्या बनेगा बच्चों इसका, Na2, इसको दो से गुणा करनी पड़ेगी अब हमें, क्योंकि यहाँ दो नेगेटिव है, यहाँ एक ही पॉजिटिव, तो चार बराबर कर दिया। तो क्या बनेगा बच्चों, Na2SO4 plus ये H2SO4 बन रहा है, और H2SO4 का क्या याद रखना, मैं बार बार इसको लिख, सॉरी H2CO3 बन रहा है। क्या बन रहा है बच्चों, H2CO3। मैं बार बार बोल रहा हूँ कि जो H2CO3 है वो टूट जाता है H2O में और CO2 में, क्योंकि अनस्टेबल होता है। तो जो मेटल बाइकार्बोनेट है सल्फ्यूरिक एसिड के साथ भी ऐसे रिएक्ट कर रहा है, तो यहाँ पे रिएक्शन क्या हो जाएगी, 2NaHCO3 plus H2SO4। तो यहाँ पे ये आ जाएगा बच्चों, और साथ में इसने क्या दिया है तुम्हें, Na2SO4 plus H2O plus CO2। ये आपके पास वही है, when metal bicarbonate they react with acid they give you metal salt along with the evolution of CO2। ठीक है, और उसको हम सेम एक्सपेरिमेंट जो डेमोन्स्ट्रेशन करी थी वहां हमने जो कैल्शियम कार्बोनेट लिया था या मेटल कार्बोनेट लिया था, कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3, यहाँ पे हमने बाइकार्बोनेट लेना है किसी भी मेटल और उसमें एसिड डाल देना है, आइदर HCl और ZnSO और HCl और H2SO। ठीक है, फिर उसके बाद वहाँ पे जो रिएक्शन जो गैस निकलेगी वो क्या निकलेगी, CO। ठीक है बच्चों, then बढ़ते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड क्या। बच्चों जो स्ट्रॉन्ग एसिड होते हैं वो ऐसे एसिड होते हैं जो आयोनाइज हो जाते हैं completely in their aqueous solution. जैसे मैं बात करूं कि हमने H2SO4 strong है या HCl strong है, हम सिंपल समझ रहे हैं। मेरा बोलने का मतलब क्या है कि हमने क्या करा कि ये स्ट्रॉन्ग एसिड वो होंगे जो कंप्लीट आयोनाइज हो जाते हैं अपने एक्वस सॉल्यूशन में। जैसे मैंने क्या करा बच्चों, इसके जो मॉलिक्यूल लिए मैंने 100, 100 लिए, 100 मॉलिक्यूल H2SO4 के मैंने पानी में डाल दिए और 100 के 100 मॉलिक्यूल जो है वो डिसोसिएट हो गए। 100 लिए 100 ही डिसोसिएट हो गए, ठीक है, 100 की ही डिसोसिएशन हुई है, आयोनाइज हो गए, उनके आयन बन गए। जैसे HCl होगा तो H positive और Cl negative में चला जाएगा एकदम, और H2SO4 2H positive और SO4 2 negative में डिसोसिएट हो गए। तो 100 लिए तो 100 के 100 डिसोसिएट हो गए, तो उसको क्या बोलेंगे हम, स्ट्रॉन्ग एसिड बोल देंगे। समझा रही है बात? सारे के सारे कंप्लीटली डिसोसिएट हो गए।
और वीक एसिड क्या होते हैं बच्चों? वीक एसिड क्या होंगे? वीक एसिड में हमने क्या करा, जैसे हमने 100 मॉलिक्यूल लिए किसी भी एसिड के, जैसे फॉर्मिक एसिड है वीक है, बेंजोइक एसिड है वीक है, या हमारे पास एसिटिक एसिड है वो वीक है, ठीक है बच्चों। हमने क्या करा, एसिटिक एसिड के ही कितने लिए, 100 अब मॉलिक्यूल लिए हैं सपोज, और इसमें चाहे 80 चाहे 90 चाहे 60 वो क्या हो रहे हैं, या 50 या 40 वो डिसोसिएट हो रहे हैं, बाकी नहीं हो पा रहे हैं, तो वो क्या हो गए, वीक एसिड, ठीक है, वीक एसिड बोलेंगे। तो जितने स्ट्रॉन्ग एसिड में क्या होंगे, जितने हमने मॉलिक्यूल्स लिए थे एसिड के, अगर वो एसिड कंप्लीटली डिसोसिएट हो जाता है आयंस में in their aqueous solution, then it is called strong acid. अगर वो वीक एसिड क्या होगा, वीक एसिड वो होगा जिसमें जो एसिड है वो अपने एक्वस सॉल्यूशन में कंप्लीटली आयोनाइज नहीं होगा। समझा की बात? तो उनको बोलते हैं, उनके एग्जांपल याद रख लेना बच्चों, formic acid, benzoic acid and क्या नाम है, बेंजोइक एसिड के बाद हमारे पास एसिटिक एसिड, ठीक है। तो बच्चों हम बात करेंगे, जैसे ये बेंजोइक एसिड है, ये बेंजोइक एसिड है, इस तरह से इसको बना सकते हो तुम यहाँ पे COOH, ये बेंजोइक एसिड है, C6H5OH, इसका स्ट्रक्चर ऐसे ही बनता है, ठीक है। ये ऑक्सैलिक एसिड है, ये ऑक्सैलिक एसिड जो है बच्चों वीक एसिड होता है, ठीक है। ऑक्सैलिक एसिड को तुम ऐसे भी लिख सकते हो CCO double bond O OH OH, ये ऑक्सैलिक एसिड होता है, ठीक है। और ये भी क्या है, वीक एसिड है, ठीक है। ये फॉर्मिक एसिड है बच्चों, ये एसिटिक एसिड है, ये फॉस्फोरिक एसिड है, बेंजोइक एसिड है और हमारे पास ऑक्सैलिक एसिड है। ये क्या है बच्चों, वीक एसिड। मैं दोबारा बोल रहा हूं कौन कौन से नाम है। First one is formic acid, ये वाला। सेकंड is acetic acid, ये वाला, ठीक है, क्या है, एसिटिक एसिड, ये वाला है। Then C6H5COH, it is benzoic acid, जिसको हम इस तरह से लिखेंगे और इसका ये है। अब यहाँ पे ऑक्सैलिक एसिड है जिसका फार्मूला इस तरह से भी तुम याद रखेंगे, नाम याद रख लेना, इसको क्या बोलेंगे, ऑक्सैलिक एसिड। ये क्या बच्चों, वीक एसिड होते हैं और ये लेबोरेटरी में, हर लेबोरेटरी में, सिंपल से सिंपल लैब में आपको ये मिलेगा, ठीक है। अब स्ट्रॉन्ग एसिड की बात करें, ये भी मिलेंगे हमें। स्ट्रॉन्ग एसिड कौन से होते हैं बच्चों, जैसे ये हमारे पास HCl है, HNO3 nitric acid है एंड सल्फ्यूरिक एसिड है। तो ये सिंपल डिफरेंस है कि ऐसे एसिड जो अपने एक्वस सॉल्यूशन में एकदम आयोनाइज हो जाएं, पूरे के पूरे आयोनाइज हो जाएं, 100% आयोनाइज हो जाएं, उनको बोलेंगे हम स्ट्रॉन्ग एसिड। और वीक एसिड वो होंगे जो एक्वस सॉल्यूशन में, अपने एक्वस सॉल्यूशन में कंप्लीटली आयोनाइज नहीं होंगे, पूरे के पूरे आयोनाइज नहीं होंगे, कुछ अमाउंट में वो आयोनाइज होते हैं।
ठीक है, तो बच्चों this is all about today's lecture. I hope आपको ये टॉपिक बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। Thank you, thanks for watching. मिलते हैं अब केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ बेसिस।